दोस्तों, क्या हाल चाल है आप सभी के? तो आज की वीडियो भी बहुत ही स्पेशल होने वाली है, क्योंकि आज की वीडियो भी हम बात करने वाले हैं एक पार्ट टाइम जॉब के बारे में, जो कि बहुत ही स्पेशल होने वाली है, जो कि अगर आप स्टूडेंट हो या फिर अगर आप हाउसवाइफ हो और सिंपली अगर आप यहाँ पे 12th पास हो तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो, क्योंकि डिश टीवी की तरफ से ही आज की जॉब अपॉर्चुनिटी आप सभी के लिए हम लेकर आए हैं, जो कि कम्प्लीटली वर्क फ्रॉम होने वाली है। एंड इसमें सिंपली आपको हिंदी अगर बोलना आता है तो आप अप्लाई कर सकते हो। यानी कि अगर हम बात करें यहाँ पे कौन कौन अप्लाई कर सकता है, तो आपने अगर सिंपली 12th पास करा है एंड आपको अगर हिंदी बोलना आता है तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। एंड पेमेंट भी यहाँ पे कोई कमीशन बेसिस पे नहीं होने वाली है एंड कोई भी सेल्स का काम एंड कोई भी टारगेट का काम यहाँ पे नहीं होने वाला है। दोस्तों, अगर हम बात करें यहाँ पे आपको करना क्या होता है, सो बेसिकली डिश टीवी की तरफ से ये जो अपॉर्चुनिटी है ये एक कॉलिंग की जॉब होने वाली है। यानी कि आपको यहाँ पे पार्ट टाइम डिश टीवी की तरफ से ट्रेनिंग प्रोवाइड की जाएगी, डिश टीवी आपको ट्रेनिंग प्रोवाइड करेगा एंड आपको यहाँ पे कस्टमर्स की कॉल आएंगी जो कि डिश टीवी के कस्टमर्स रहेंगे एंड आपको उनकी जो भी प्रॉब्लम्स है उसको सॉल्व करना होता है, जो कि कॉल के ऊपर आपको सॉल्व करना होगा। सो, जो भी कॉल यहाँ पे आपको आने वाली है उसको जो भी आप सॉल्व करोगे पर कॉल के पैसे आपको यहाँ पे पेमेंट मिलेगा एंड पर कॉल के ऊपर आपको यहाँ पे फाइव रुपीज़ पे किया जाता है। यानी आप जितनी भी कॉल्स पूरे दिन में करोगे, यानी कि आपको कॉल्स करनी नहीं है, आपको कॉल्स आएंगी कस्टमर्स की एंड आप जितने भी टाइम यहाँ पे करोगे काम पूरे दिन में उसके हिसाब से आपको पर कॉलिंग का आपको यहाँ पे अमाउंट मिलने वाला है। सो पर कॉलिंग के आपको फाइव रुपीज़ पे किए जाएंगे डिश टीवी की तरफ से। दोस्तों, किसी भी तरह का वर्क एक्सपीरियंस यहाँ पे नहीं रिक्वायर्ड है। आपको अगर कॉलिंग का एक्सपीरियंस नहीं है, किसी भी जगह पे आपने काम नहीं किया, आप फ्रेशर हो, आप कंप्लीटली अप्लाई कर सकते हो और आपका सिलेक्शन हो जाएगा। एंड अप्लाई करने के लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगा एंड comment बॉक्स पे भी आपको लिंक मिलेगा। उस लिंक के थ्रू आप सिंपली एक गूगल फॉर्म में पहुंच जाओगे, जो कि एचआर ने हमें गूगल फॉर्म दिया हुआ है, तो डेफिनेटली आपको कॉल आने वाली है अगर आप अप्लाई करोगे। सो, आपको यहाँ पे डिटेल्स दिख रही होंगी गूगल फॉर्म की कि आपको सबसे पहले अपना यहाँ पे नाम डालना है, आपका फ़ोन नंबर डालना है। फ़ोन नंबर वो आपको मेंशन करना है जो नंबर आपका व्हाट्सएप पे ऑलरेडी होगा अवेलेबल। दोस्तों, उसके बाद आपको यहाँ पे आपकी प्रेजेंट सिटी का नाम डालना है, आपकी Email Id डालनी है और आपका करंट लोकेशन आपको यहाँ पे डालना है। जिस भी लोकेशन में आप अभी प्रेजेंटली यहाँ पे हो उस लोकेशन को आपको यहाँ पे फिल करना है। देन आपको यहाँ पे इसमें से पूछेगा कि आपका मेट्रो सिटी है या फिर टायर वन सिटी है या फिर टायर टू सिटी है, आपको उसमें से सिलेक्ट करना है। देन आपकी प्रेजेंट स्टेट का नाम आपको मेंशन करना है। जैसे ही आप अपनी प्रेजेंट स्टेट का नाम यहाँ पे मेंशन कर देते हो, उसके बाद यहाँ पे आपको कुछ और डिटेल्स पूछी जाएंगी, जो डिटेल्स में आपको यहाँ पे क्लियरली बताना होगा कि आपका करंट एम्प्लॉयमेंट स्टेटस क्या है। इसमें से अगर आप हाउस वाइफ हो तो हाउस वाइफ सिलेक्ट कर सकते हो, अगर एक्सपीरियंस वन हो तो एक्सपीरियंस में यहाँ पे कर सकते हो, अगर स्टूडेंट हो या फिर एम्प्लॉयड हो, फ्रेशर हो, जैसे भी आपका स्टेटस रहेगा उसके अकॉर्डिंगली यहाँ पे आप चूज़ कर लेना। देन आपको आपकी हायर एजुकेशन क्वालिफिकेशन यहाँ पे फिल करनी है कि क्वालिफिकेशन आपकी हाईएस्ट क्या है।
12th pass candidates भी यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लैंग्वेजेस आपको कौन कौन सी आती है वो आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है। हिंदी, इंग्लिश, मलयालम, तमिल, बंगाली, मराठी, गुजराती, सब लैंग्वेजेस में से आपको जो जो लैंग्वेज आती है उसको आप यहाँ पे सिलेक्ट कर देना। देन जब आप इसको सिलेक्ट कर दोगे तो ये आपसे यहाँ पे पूछने वाला है कि आपका source of getting this opportunity, कि आपको ये डिश टीवी के बारे में कैसे पता लगा। तो आप यहाँ पे अपना यूट्यूब का ऑप्शन जो है सबसे लास्ट वाला उसको सिलेक्ट कर देना। जैसे ही आप यूट्यूब के ऑप्शन को सिलेक्ट कर दोगे देन आपको उसके बाद यहाँ पे और कुछ थोड़ी सी डिटेल्स पूछी जाएंगी, जो कि डिटेल्स में आपको पूछेगा कि आपको आपकी हिंदी कम्युनिकेशन कैसा है उसको रेट करना है। देन आपका प्रायर एक्सपीरियंस है कोई वॉइस प्रोसेस या फिर वीपीओ में, आपको वो यहाँ पे ऐड करना है। अगर है तो है येस कर देना, अदरवाइज अगर नहीं है तो आप सिंपली नो कर देना। देन आप जब ये डिटेल्स यहाँ पे फिल कर लोगे, इसके बाद फर्दर आपको यहाँ पे एक थोड़ी सी डिटेल्स पूछी जाएंगी जिसमें आपको यहाँ पे एक्सपीरियंस बताना है कि आपका कितने ईयर्स का एक्सपीरियंस है, उसके अकॉर्डिंगली आप यहाँ पे अपना फिल कर सकते हो डिटेल। देन आपको सिंपली सबमिट कर देना है। जैसे ही आप सबमिट कर दोगे आपका फॉर्म डन हो जाएगा एंड आपको बस तीन से चार दिन का वेट करना है। मैक्सिमम वन वीक के अंदर अंदर अगर आपको कॉल आ जाएगी तो डेफिनेटली आपका सिलेक्शन हो जाएगा। सो, दोस्तों इसी तरह से आज की वीडियो अगर आपको पसंद आई होगी, जॉब अपडेट्स इसी तरह से चाहते हो पार्ट टाइम वर्क के रिगार्डिंग या फिर वर्क फ्रॉम होम के रिगार्डिंग, तो हमारे यूट्यूब चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि हम ऐसी वीडियोस आप सबके लिए लेकर आए। दोस्तों आप हमारी पुरानी वीडियोस को भी यहाँ पे यहाँ पे चेक ज़रूर करना, बिकॉज उनमें भी बहुत अच्छी हमने अपॉर्चुनिटीज़ पार्ट टाइम वर्क के बारे में आपको बताया है। सो इसी तरह से जॉब अपडेट्स के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।